गैल्वेनिक या इसको कह सकते हैं voltaic और डेनियल सेल्स। तो यहाँ पे हम करने वाले हैं इन तीनों नाम ज़रूर अलग अलग है लेकिन सेल आपका एक ही है। तो इसको हम अच्छी तरह से यहाँ पे एक एनिमेशंस के द्वारा भी समझते हैं। देखिए यहाँ पे हमने क्या लिया, एक जिंक का इलेक्ट्रोड लिया और दूसरा हमने यहाँ पे किसका लिया, कॉपर का इलेक्ट्रोड लिया। अब देखिए यहाँ पे जिंक के इलेक्ट्रोड में हमने जो इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करा है वो Z N S O four यानी कि जिंक सल्फेट लिया है, और जो कॉपर के इलेक्ट्रोड के लिए हमने जो इलेक्ट्रोलाइट लिया है वो है आपका कॉपर सल्फेट है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि जब यहाँ पे अभी कुछ भी कनेक्शन हमने नहीं कर रखा है, लेकिन जिंक को जब हमने Z N S O four यानी कि जिंक सल्फेट में रख दिया तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या होने लग गए, ए, मतलब कि यहाँ से जिंक आयन जो होते हैं वो आपके सॉल्यूशन में आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जिंक आयन जब स्टार्ट हो जाते हैं आने से, अब आप देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे कोई बॉडी आपकी यहाँ पे क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है और दो इस पर नेगेटिव चार्ज है, तो इसको हम न्यूट्रल कहेंगे। अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ से अगर पॉजिटिव पार्ट रिमूव हो जाए, चला जाए, तो पॉजिटिव पार्ट अगर यहाँ से रिमूव हो गया तो यहाँ पे नेगेटिव बचेगा। अभी यहाँ पे बॉडी न्यूट्रल थी, लेकिन जैसे ही यहाँ से पॉजिटिव पार्ट गए तो रिमेनिंग पार्ट क्या बन गया आपका, नेगेटिवली। तो इन इसी सिमिलर मैनर में जब यहाँ से जिंक से जेड एन आयन आए यानी कि प्लस आए, दो प्लस आए, तो यहाँ पे कितने माइनस बन जाएंगे, दो माइनस बन जाएंगे। किसके फॉर्म में, इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्म में। तो आपने समझ लिया कि जैसे जैसे जिंक यहाँ पे आता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इकट्ठे होते जाएंगे, और ये जो पार्ट है जिंक की जो प्लेट है ये आपकी बन जाएगी नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज जिस प्लेट पे होता है उसको हम यहाँ पे क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं। तो इस तरह से जिंक की प्लेट जो होगी हमारा एनोड का काम करेगी, क्योंकि वो डिस्चार्ज कर रही है लगातार सॉल्यूशन में जेड एन प्लस आयन, जिसके कारण यहाँ पे निगेटिव चार्ज स्टोर होता जा रहा है जिंक पर। अब हमने क्या करा, इन दोनों इलेक्ट्रोड्स को हमने एक वायर के द्वारा, मेटेलिक वायर के द्वारा इसको कनेक्ट कर दिया, और साथ में ये देखने के लिए कि इसमें करंट पास हो रही है या नहीं हो रही, तो हमने एक अमीटर लगा दिया। तो अमीटर के द्वारा चेक हो जाएगा कि यहाँ पे करंट पास हो रही है या नहीं हो रही है। अब आप देखेंगे कि जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स बहुत सारे इकट्ठे हो गए तो ये इलेक्ट्रॉन जैसे ही इसको मेटल्स वायर से कनेक्ट किया तो ये फ्लो होते हुए किसकी तरफ जाने लगेंगे, कॉपर प्लेट की तरफ जाने लगेंगे। तो इसको हम एक एनिमेशन से समझते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन जो हो रहे हैं वो मूव हो रहे हैं कॉपर की तरफ, जिंक से आपके निकल रहे हैं और कहाँ पे जा रहे हैं, कॉपर की तरफ। तो जब यहाँ से जाएंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जब इसको मिल जाएगा कॉपर पे, तो कॉपर में क्या प्रोसेस ऑलरेडी हो चुकी कि यहाँ पे भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, देखिए मैं भी डिस्कस कर रहे थे, मैंने कि स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस क्या होती है। तो यहाँ पे जो भी हमने इलेक्ट्रोड को इलेक्ट्रोलाइट में रखा है तो वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो रही है। ऑलरेडी यहाँ पे हमारे कॉपर आयन बन चुका है, तो यहाँ पे कॉपर आयन बना हुआ है और कॉपर आयन जैसे ही इसको इलेक्ट्रॉन्स मिलेगा तो झट सीना ये कॉपर आयन जो होंगे वो इस प्लेट पे आ जाएंगे और वो आयन से मतलब इससे रिएक्शन करके यहाँ पे कॉपर बनाएंगे, जो कि प्लेट पे क्या होने लगेगा, डिपॉजिट होने लगेगा। तो देखिए यहाँ पे कॉपर आयन जो होंगे जल्दी से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेंगे और एक्सेप्ट करके क्या बन जाएंगे, न्यूट्रल कॉपर हो जाएगा, जो कि यहाँ पे धीरे धीरे इसी प्लेट पे कॉपर स्टार्ट डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है वो आपके जिंक से कॉपर की तरफ मूव कर रहे हैं। और आप पढ़ चुके हो कि जिधर इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं उसके अपोजिट में करंट मूव करती है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है, जिसकी डायरेक्शन कहाँ से होती है, कॉपर टू जिंक की तरफ होती है। बिकॉज इलेक्ट्रॉन जो है वो जिंक से कॉपर जा रहे हैं, तो करंट आपकी कहाँ जाएगी, कॉपर टू जिंक जाएगी। और यहाँ पे अगर ये नेगेटिवली चार्ज है तो उसके रेस्पेक्ट में ये कौन सी बन जाएगी, आपकी पॉजिटिवली चार्ज बन जाएगी, जो कि आपका एक कैथोड का भी काम करेगी। और, मतलब पॉजिटिव चार्ज जो होती है वो कैथोड कहलाती है। तो देखिए रिएक्शन देखते हैं एनोड पे क्या हुआ। एक्चुअल में एनोड पे क्या हुआ, जो यहाँ पे जिंक था, जिंक से जो जिंक सल्फेट में जब इसमें डाला था तो यहाँ पे जेड एन प्लस आयन में आए। तो ये आयन्स आने की क्या प्रोसेस हुई कि जेड एन से जेड एन दो आयन आए, तो इसका मतलब इसने इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया, तो वो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे लूज होकर प्लेट पे स्टोर हो गए। तो अभी आपने ये भी देखा था वीडियो में कि ऑक्सीडेशन क्या होता है, और ऑक्सीडेशन में क्या है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं। देखिए वो प्रोसेस जिसमें इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं वो कहलाता है ऑक्सीडेशन, यानी कि एनोड प्लेट पे हमारा कौन सी प्रोसेस हो रही है, ऑक्सीडेशन की प्रोसेस हो रही है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं। और आप कैथोड पे देखिए तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं और ये कॉपर उसको एक्सेप्ट कर ले रहा है, ले ले रहा है। तो यहाँ पे कॉपर आयन जो है वो इलेक्ट्रॉन लेके क्या बना लेता है, यहाँ पे कॉपर बना लेता है, न्यूट्रल कर लेता है अपने आप को, और वो न्यूट्रल पार्ट यहाँ पे कॉपर के रूप में स्टोर होता रहता है। तो ये रिएक्शन आपकी कैथोड की है, जो कि रिडक्शन हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, गेन होना है। इलेक्ट्रॉन का गेन होना रिडक्शन कहलाता है, इलेक्ट्रॉन का लूज होना ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो ये दोनों अलग अलग रिएक्शन है और इन दोनों को हम यहाँ पे कहेंगे हाफ सेल्स। ये अलग हाफ सेल है और ये अलग है। अभी इन दोनों को एक ही कंटेनर में नहीं रखा गया है, इसलिए यहाँ पे हाफ सेल दोनों के लिए कहा जा रहा है। तो दोनों ही हमारे हाफ सेल है। अगर हमें यहाँ पे पूरे दोनों पूरे सेल को मिला के बात करें तो पूरे सेल में दोनों ही इलेक्ट्रोड आते हैं, तो उसकी फुल रिएक्शन किस तरह से आएगी, इन दोनों को अगर हम प्लस कर दें तो टू इलेक्ट्रॉन से टू इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा, जेड एन के साथ कितना आ जाएगा, कॉपर प्लस। तो देखिए जेड एन प्लस कॉपर हो गया, और यहाँ पे फॉर्मेशन में जेड एन प्लस बचा है, जेड एन टू प्लस है, और यहाँ पे क्या बचा, कॉपर। तो ये हमारी सेल की रिएक्शन हो गई, पूरे सेल्स में रिएक्शन इस तरह से चल रही है। और इंडिविजुअल अगर हम हाफ सेल की बात करें तो एनोड पे ये रिएक्शन है और कैथोड पे इस तरह से कॉपर क्या हो रहा है, डिपॉजिट हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी तो हमारी जनरेट हो गई किससे, केमिकल चेंज होने से, वो भी स्पॉन्टेनियस। देखिए मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूँगा, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन वो होती है जिसमें कि अपने आप हो रहा है। तो यहाँ पे जिंक जो है वो अपने आप इसमें डिजोल्व होना शुरू हो जाता है और हमें क्या देता है, जेड एन आयन देता है, जिससे कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बनते हैं। वो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, कॉपर की तरफ मूव करते हैं। कॉपर उन इलेक्ट्रॉनों को, यहाँ पे कॉपर आयन प्रेजेंट होते हैं, ये भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस चल रही होती है, उससे वो इलेक्ट्रॉनों को ले लेता है और नीचे यहाँ पे ये पॉजिटिवली चार्ज बना लेता है और ये निगेटिव। और जब पॉजिटिव निगेटिव चार्ज बन जाते हैं तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है और इलेक्ट्रिसिटी की डायरेक्शन हमारी कहाँ से होती है, कॉपर से जिंक की तरफ होती है, because electron move from zinc to copper. तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बन गई। अब देखिए यहाँ पे इस वाले सेल्स में एक प्रॉब्लम्स भी थोड़ी देर बाद आना स्टार्ट हो जाती है, तो वो प्रॉब्लम्स क्या होती है उसको भी हम समझते हैं पहले। देखिए यहाँ से जेड एन आयन लगातार इस सॉल्यूशन में आ रहे हैं, ठीक है। तो जेड एन आयन जब लगातार आ रहे हैं तो यहाँ पे ये जेड एन बहुत सारे इसके अंदर आ जाएंगे। तो ये सॉल्यूशन जो जेड एन है प्लस का है, तो ये सारा पूरा जो सॉल्यूशन हो जाएगा ये पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ये जितना भी सॉल्यूशन बना है ये पॉजिटिवली चार्ज हो गया। अब ये पॉजिटिवली जब चार्ज हो जाएगा तो ये जेड एन बहुत सारे प्लस के बन जाएंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन आपके ऊपर मूव कर रहे थे अब वो इलेक्ट्रॉनों को मूव नहीं करने देगा वो, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव इतना हो गया कि इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर क्या करेगा, वो अट्रैक्ट करना चाहेगा। तो रिजल्ट ये होगा कि इलेक्ट्रॉन जो आउटवर्ड हो रहे थे उसको ये क्या करेगा, यहाँ पे रोकने की कोशिश करेगा, उसको जाने नहीं देगा। और यहाँ पे ये चीज़ जब इलेक्ट्रॉन मूव नहीं करेंगे तो आगे सर्किट ब्रेक हो जाएगा और करंट वहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। दूसरा यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ से कॉपर स्टोर यहाँ पे हो रहा था आपका, और यहाँ पे कॉपर आयन तो यहाँ चले गए थे क्योंकि यहाँ पे सी यू एस ओ फोर में जो ब्रेक हुआ था कॉपर आयन बने थे यहाँ पे, और दूसरा यहाँ पे क्या बना था, सल्फेट आयन। कॉपर आयन तो यहाँ पे जाके न्यूट्रल हो गए थे और कॉपर ग्रुप में। अब यहाँ पे सॉल्यूशन में क्या रह गया आपका, सल्फेट आयन रह गया। तो यहाँ पे सल्फेट आयन जो कि निगेटिवली चार्ज है, तो ये पूरा जो सॉल्यूशन है ये आपका बन जाएगा निगेटिव, निगेटिव चार्ज सॉल्यूशन बन जाएगा। अब ये निगेटिव चार्ज सॉल्यूशन बन जाएगा और ऊपर से देखिए यहाँ पे क्या आ रहे थे, इलेक्ट्रॉन्स आ रहे थे, ये खुद में अपने आप निगेटिव बन गया। तो ये निगेटिव निगेटिव को क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो एज अ रिजल्ट जो इलेक्ट्रॉन आ भी रहे थे अब उसको आने से ये रोक लेगा और वो आने नहीं देगा। इधर ये इलेक्ट्रॉन जाने नहीं दे रहा है, और इधर ये आने नहीं दे रहा, तो इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन का जो सर्किट चल रहा था वो कुछ देर बाद रुक जाएगा, उसका फ्लो जो होगा हो रहा था वो बंद हो जाएगा। और जब बंद हो जाएगा तो करंट क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, तो ये सेल काम करना बंद कर देगा। तो इस तरह से इसमें कुछ टाइम के बाद अपने आप से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। एक बार मैं फिर से इसको रिपीट कर देता हूँ। होता क्या है कि Zn से लगातार पॉजिटिव आयन इसमें आ रहे होते हैं, जिसके कारण ये सॉल्यूशन आपका पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है, और जब पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, तो इलेक्ट्रॉन जो ऊपर जा रहे थे वो अब ऊपर नहीं जा पाएंगे। दूसरा, इधर ये वाला सॉल्यूशन में जो कॉपर होता है वो यहाँ कॉपर आयन यहाँ डिपॉजिट हो जाते हैं और सॉल्यूशन में क्या बनते जाते हैं आपके सल्फेट आयन निगेटिव, जिसके कारण ये निगेटिवली चार्ज हो जाता है। और ये निगेटिव जो ऊपर से इलेक्ट्रॉन आ रहे थे और जो नीचे निगेटिव बन गया तो एक दूसरे को क्या करेंगे, ये रिपेल करेंगे। रिजल्ट ये होगा कि इलेक्ट्रॉन को यहाँ आने नहीं देगा, तो ये जाने नहीं दे रहा और ये आने नहीं दे रहा, इसका मतलब कि इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो था वो टूट गया। अब वो इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ मूव नहीं करेंगे, तो रिजल्ट की जो करंट चल रही थी वो भी अब रुक जाएगी। तो देखिए ये प्रॉब्लम्स बहुत क्रिएट हो गए। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो सकता है। तो आप यहाँ पे आ जाएंगे सॉल्यूशन ढूंढने के लिए salt bridge, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। salt bridge क्या होता है, तो salt bridge इसलिए होता है जो ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है जिसके कारण हमारी करंट स्टॉप हो गई है, पॉजिटिव चार्ज सॉल्यूशन और नेगेटिव चार्ज सॉल्यूशन बनने के कारण जो करंट ब्रेक हो गई है उसका ये सॉल्यूशन निकालने के लिए आ जाता है आपका salt bridge. तो बच्चों ये salt bridge प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया है। जैसे कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कोई ना कोई तो आपके पास आता है, वैसे ही यहाँ पे आ गया। अब देखिए यहाँ पे salt bridge क्या है, पहले तो यहाँ पे इसके बारे में समझ लेते हैं। salt bridge हमारा एक यूट्यूब, ये यूट्यूब, अब यूट्यूब यहाँ पे मैं चैनल भी मेरा यूट्यूब है, तो देखिए यहाँ पे यू है शेप और ट्यूब भी है, लेकिन ये यूट्यूब जो शेप है वो आपकी इन्वर्टेड है। यू हमारा सीधा होता है, लेकिन यहाँ पे यू को हमने उल्टा कर रखा है और ट्यूब बना दी है। ट्यूब जानते ही आप। तो यहाँ पे salt bridge के रूप में हमने एक यूट्यूब ली है और उस यूट्यूब में हम यहाँ पे कोई सॉल्ट को भर देते इलेक्ट्रोलाइट के रूप में। और ब्रिज का मतलब है कि हमने इसको कनेक्ट कर दिया, किसको, एनोड वाले पार्ट को किससे कनेक्ट कर दिया हमने, कैथोड वाले पार्ट से, यानी कि उस ट्यूब का एक पार्ट हमने आप इलेक्ट किस में रखा हमने, पॉजिटिवली चार्ज सॉल्यूशन में, और दूसरा हमने उसको कहाँ रखा, निगेटिवली चार्ज सॉल्यूशन में रखा। और यहाँ पे सॉल्ट के रूप में हम यूज़ कर लेते हैं KCl का इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट का मतलब होता है जिसमें कि उसके आयंस क्रिएट हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए KCl ion हमने इसके अंदर भर देते हैं इलेक्ट्रोलाइट के रूप में इस यूट्यूब में, जिसको हम salt bridge भी कह रहे हैं। तो वहाँ पे ये KCl जो होता है वो पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस में ब्रेक हो जाता है। तो आप समझ ही जाएंगे कि ये पॉजिटिव आयन जो है वो इसके अंदर बनने के बाद वो किधर की तरफ मूव करना स्टार्ट करेंगे, सल्फेट आयंस की तरफ, बिकॉज सल्फेट जो है वो निगेटिवली चार्ज है, जो पोटेशियम यानी कि जो पॉजिटिव चार्ज है उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, और इधर यहाँ पे Zn जो पॉजिटिव चार्ज है वो क्लोरीन आयन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। अब देखिए यहाँ पे Zn आयन को मिल जाता है क्लोरीन आयन, तो Zn आयन को जब क्लोरीन आयन मिल जाएगा तो रिएक्शन से देख लेते हैं, Zn आयन को जब क्लोरीन आयन मिलेगा तो आपका बनेगा ZnCl2। तो यहाँ पे ZnCl2 इसमें बन जाएगा जो कि इसी में सॉल्यूशन में डिजोल्व हो जाएगा। तो रिजल्ट ये होगा कि जितने भी Zn होंगे आयंस वो सारे ख़त्म हो जाएंगे आपके, और ये सॉल्यूशन पॉजिटिव चार्ज जो बनाता है ये अब पॉजिटिवली चार्ज ना होके न्यूट्रल हो जाएगा, और फिर वो इलेक्ट्रॉन को जो जाने से रोक रहा था वो इलेक्ट्रॉन अब ऊपर फिर जाना स्टार्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे पोटेशियम आयन जो सल्फेट से क्या करेगा, रिएक्शन करेगा, और पोटेशियम जो सल्फेट से रिएक्शन करेगा तो K2SO4 बनाएगा जो कि इसी सॉल्यूशन में डिजॉल्व हो जाएगा। और वही रिजल्ट होगा कि जब ये इससे रिएक्शन कर लेगा तो सारे सल्फेट आयंस क्या होंगे, यहाँ से हट जाएंगे, न्यूट्रल हो चुके हैं। और जब सल्फेट आयन हट जाएंगे तो ये इलेक्ट्रॉन को जो रिपेल कर रहे थे अब इलेक्ट्रॉन को रिपेल नहीं करेंगे, तो मतलब आने नहीं दे रहे थे, अब इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इधर से इलेक्ट्रॉन जाना स्टार्ट हो गए और इधर से आना, तो रिजल्ट ये हुआ कि अब फिर से इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो गया और उसके अपोजिट में फिर से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गई। तो ये salt bridge ने हमारी प्रॉब्लम को क्या कर दिया, दूर कर दिया। अगर यहाँ पे हम salt bridge यूज़ नहीं करते तो जो daniell cell है कुछ देर स्टार्टिंग में वर्क करता, उसके बाद ऑटो ये स्टॉप हो जाता। तो ऑटो ये स्टॉप ना हो, ये कंटिन्यूसली वर्क करे, इसलिए यहाँ पे हमने क्या यूज़ करा, salt bridge का यूज़ कर लिया। तो देखा बच्चों आपने कि salt bridge यहाँ पे क्या रोल कर रहा है कि जो प्रोसेस करंट की चल रही थी उसको रोकने के रोक रुक गई थी तो उसको फिर से उसने स्टार्ट कर दिया। किस तरह से Zn आयन को हटा के और सल्फेट आयन को हटा के, ताकि ये पॉजिटिव चार्ज सॉल्यूशन न्यूट्रल बन जाए और इधर नेगेटिव चार्ज सॉल्यूशन ये भी आपका न्यूट्रल बन जाए। तो इस तरह से ये salt bridge यहाँ पे क्या करता है, वर्क करता है। अब देखिए यहाँ पे बच्चों पेपर में बहुत पूछा जाता है कि salt bridge के फंक्शन क्या है, मतलब इसका रोल क्या है, यहाँ पे क्या ये किस तरह से काम कर रहा है। तो देखिए इसके फंक्शन समझ लेते हैं। नंबर एक, ये मेंटेन्स कर रहा है चार्ज को, balance in two half cell. देखिए इसमें जो हाफ सेल में जो चार्ज बना था जैसे जैसे बनता जा रहा है उसको यहाँ से रिमूव करता जा रहा है, और इधर ये भी सल्फेट आयन जो बन रहा था इसको भी ये रिमूव कर रहा है। तो दोनों हाफ सेल्स में ये बैलेंस करता जा रहा है किसको, चार्ज को। पहला इसका ये फंक्शन हो गया। दूसरा फंक्शन हो गया it allowing flow of electron to complete circuit. और जैसे ही हमने ये ब्रिज लगाया तो इसने परमिशन दे दी इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन जब वहाँ पे पहुँचेंगे कॉपर प्लेट तक तो वो सर्किट अपने आप पूरा हो जाएगा।
और तीसरा इसका काम होता है मिनिमाइज करना लिक्विड लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल। तो ये थोड़ा सा अभी समझ में नहीं आएगा, तो मैं पहले इसको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। इस पॉइंट का क्या मतलब है लिक्विड लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल। तो चलिए इसको भी हम यहाँ पे समझ लेते हैं। उसके लिए एक डायग्राम को हम बनाते हैं नया। हमने एक कंटेनर लिया। अब देखिए कंटेनर हमने एक ही लिया है और एक ही कंटेनर में जिंक और कॉपर को एक साथ रख दिया। अभी तक क्या था, हमने दोनों के कंटेनर अलग-अलग यूज़ करे थे। अब यहाँ पे हम जनरली जो सेल होता है ना, वो एक ही कंटेनर में ही हम दो इलेक्ट्रोड लगाते थे। घर में जो इन्वर्टर वाली बैटरी होती है तो आपने देखा उसमें एक ही बैटरी में पॉजिटिव टर्मिनल भी होता है और नेगेटिव टर्मिनल भी होता है। इसका मतलब उसमें <clears throat> एनोड और कैथोड एक ही कंटेनर में रखे होते हैं, लेकिन उनके बीच में एक सेपरेशन होता है। तो मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक तरफ जेड एन का जो इलेक्ट्रोड है जो कि आपका नेगेटिवली है और कॉपर जो कि आपका पॉजिटिवली चार्ज है। तो ये इसको इलेक्ट्रोड को जब हम इलेक्ट्रोलाइट के अंदर फिल करते हैं, रिप्लेस करते हैं, तो यहाँ पे बीच में एक सेपरेशन होता है। सेपरेशन में जो जेड एन आयन हो, सॉरी, जो इसका जिंक का सॉल्यूशन जो होता है, जेड एन एस ओ फोर जो हमने लिया था वो भरा होता है, और यहाँ पे कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन भरा होता है। अब रिजल्ट क्या होता है, आप पढ़ चुके हो कि यहाँ पे प्रोसेस के दौरान जेड एन आयन बनते हैं इसमें, इस सॉल्यूशन में, और इस सॉल्यूशन में क्या बनते हैं, सल्फेट आयन बनते हैं। तो ये जो दोनों का बैरियर है, दोनों की जो सेपरेशन पार्ट होता है, इसको हम यहाँ पे बोलते हैं जंक्शन। ये आपका कहलाता है जंक्शन। और जंक्शन पे जो पॉजिटिव जितने भी जेड एन होते हैं वो यहाँ पे आने लगते हैं और नेगेटिव यहाँ पे आने लगते हैं, क्योंकि ये एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। कुछ देर बाद ये न्यूट्रल हो जाएंगे अट्रैक्ट करने के बाद, और जंक्शन पे एक लेयर के रूप में क्या हो जाएंगे, यहाँ पे एक लेयर बना लेंगे, और लेयर बनते ही ये, ये दोनों में थोड़ी रुकावट का काम करेंगे सेल के लिए। अब इसको देखिए, अभी आपने पढ़ चुके बहुत अच्छे से, आपने salt bridge का रोल पढ़ा था। salt bridge क्या करता है कि जितने भी जेड एन आयन बने होते हैं यहाँ से उसको हटा देता है, और जितने भी सल्फेट आयन होते हैं वो यहाँ पे इसको बनाए। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल लग रहा था, अब आप देखिए यहाँ पे जेड एन प्लस है, ये प्लस का बना और ये माइनस। तो इसमें अगर हम देखें तो अंदर एक करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव होता है, यानी कि अंदर पे एक पोटेंशियल डेवलप हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं जंक्शन पोटेंशियल। और देखिए एक करंट आपकी बाहर चल रही होती है, यहाँ से यहाँ तक अगर इलेक्ट्रॉन चल रहे होते हैं तो करंट आपकी बाहर की तरफ चल रही होती है कॉपर से जिंक की तरफ। तो ये मेन जो करंट होती है, मेन जो पोटेंशियल होता है आपका, तो वो मेन पोटेंशियल के अगेंस्ट एक अंदर पोटेंशियल क्रिएट हो जाता है, जो मेन पोटेंशियल की वैल्यू को कम करता रहता है और जिसके कारण हमें पूरी प्रॉपर करंट नहीं मिल पाती। तो इसको अंदर के पोटेंशियल को ये क्या करता रहता है, मिनिमाइज करता रहता है। मिनिमाइज का मतलब इन आयंस को हटाता रहता है, पॉजिटिव को। अभी आपने देखा था salt bridge किस तरह से पॉजिटिव आयन आता है और किस तरह से ये सल्फेट के आयन, जब ये आयंस हट जाते हैं तो अंदर का ये पोटेंशियल खत्म हो जाता है और जो मेन पोटेंशियल था उसको वो गिरने नहीं देता, क्योंकि ये इसके अपोजिट होता है इसलिए।
तो इस तरह से ये मिनिमाइज करता है लिक्विड लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल का। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए ये मेन करंट चल रही थी आपकी बाहर, और यहाँ पे ये अंदर एक अपोजिट डायरेक्शन में पोटेंशियल हो गया जो कि इसके अपोजिट है। तो जो salt bridge है वो आपका क्या काम कर रहा है यहाँ पर, इसमें सी एल आयन आके जेड एन से रिएक्शन कर ले रहा है और इसमें पॉजिटिव के आयन आके सल्फेट से रिएक्शन करके इसको रिमूव करके हटा दे रहे हैं। तो इस तरह से ये इसको मिनिमाइज कर रहा है। नेक्स्ट आते हैं हम यहाँ पे condition of selection of salt in salt bridge. अब देखिए यहाँ पे जो हमने salt bridge का रोल पढ़ लिया कि किस तरह से काम करता है। अब salt bridge में जो हम सॉल्ट सेलेक्ट करते हैं तो हमें वो सॉल्ट कैसा लेना पड़े, इसके लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। तो हम देखेंगे यहाँ पे हमने के सी एल लिया था, और भी कुछ भी ले भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन कंडीशंस के अकॉर्डिंग हमें देखना पड़ेगा किस तरह से ले। तो इसकी पहली कंडीशन ये है कि ये इनर्ट होना चाहिए इलेक्ट्रोलाइट। इनर्ट का मतलब वैसे इनर्ट नहीं है, लेकिन इस, इस वाले प्रोसेस में ये इनर्ट होना चाहिए। It means कि ये अगर इसके आयंस केवल क्लोरीन आयन जेड एन से रिएक्शन कर रहे हैं तो ठीक है, अगर इसके आयंस इसकी सॉल्यूशन से रिएक्शन कर रहे हैं या इसकी प्लेट से रिएक्शन कर रहे हैं तो ये फिर प्रोसेस हो जाएगी गड़बड़। तो ये किसी और से रिएक्शन ना करे, इसलिए इसको यहाँ पे कहा क्या कहा जा रहा है, इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट। तो हमारे पास जो भी सॉल्ट है वो कैसा होना चाहिए, इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए। It means do not react with any ions और rods of the half cell. दूसरा, ये इसकी जो आयंस बनते हो, जो भी इलेक्ट्रोलाइट है उसकी मोबिलिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। मोबिलिटी का मतलब ये हो गया कि जैसे ही इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आयन बने के और सी एल, तो फटाफट ये जितनी स्पीड से इधर क्लोरीन आए उतनी स्पीड से यहाँ पे क्या हो, पॉजिटिव पोटेशियम आयन आए, ताकि ये दोनों एक साथ इन दोनों को न्यूट्रल कर सके। एक साथ जब न्यूट्रल करेंगे तभी वहाँ पे प्रोसेस को कंटिन्यू हो जाएगा, अदरवाइज वो प्रोसेस कंटिन्यू नहीं हो पाएगी आपकी। तो यहाँ पे न्यूट्रलाइज होना साइमल्टेनियसली ज़रूरी है, तो उसके लिए दोनों की स्पीड भी बहुत ज़रूरी है पहुँचने की। स्पीड का मतलब ही यहाँ पे किससे, मोबिलिटी से मतलब है आपका। तो यहाँ पे गुड आयनिक मोबिलिटी भी होना ज़रूरी है। अब देखिए सेल का रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, तो सेल को रिप्रेजेंट करने के लिए किस तरह से लिखा जाता है, जेड एन किसमें कन्वर्ट हुआ, जेड एन एक्वा सॉल्यूशन में। आपने देखा यहाँ पे जेड एन किसके फॉर्म में था, सॉलिड। सॉलिड का मतलब इलेक्ट्रोड की फॉर्म में था, और जब इसमें यहाँ पे कन्वर्ट हुआ यहाँ पे तो ये आयंस बन गया। तो ये आपका एक अलग हाफ सेल हुआ। और अदर एक हाफ सेल में आपने देखा यहाँ पे कॉपर आयन थे, कॉपर आयन धीरे धीरे यहाँ पे कॉपर के रूप में स्टोर हो गए। तो कॉपर आयन जो थे वो लिक्विड में थे इसलिए एक्वस लगा हुआ है, और वो वापस किस में आ गए, एक इलेक्ट्रोड की फॉर्म में आ गए जो कि एक सॉलिड सॉरी <coughs> सॉलिड के रूप में आ गए। और देखिए इन दोनों के बीच में जो दो पैरेलल लाइन खींची गई है, ये पैरेलल लाइन दोनों के लिए क्या रिप्रेजेंट कर रही है, आपका salt bridge को दिखाने के लिए सिंबल लिया गया है। तो ये सेल का रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका होता है। ये आपका हो गया लेफ्ट हाफ सेल और ये हो गया आपका राइट हाफ सेल, और बीच का जो ये पार्ट है ये आपका हो गया salt bridge. तो इस तरह से हम सेल का रिप्रेजेंटेशन करते हैं। मैंने लिख भी दिया है कि जो पैरेलल पार्ट है वो रिप्रेजेंट करता है salt bridge को। अब देखिए इसमें कुछ चीज़ें और आपको ध्यान में रखना है क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन कर सकते हैं पेपर में क्वेश्चन। ये तो आप समझ ही गए लेफ्ट हाफ सेल और राइट हाफ सेल। अब देखिए लेफ्ट हाफ सेल में यहाँ पे क्या, इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, इस वाले daniell cell में लेफ्ट हाफ सेल में हमने <clears throat> देखा कि जहाँ पे इसमें क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, क्योंकि यहाँ से Zn से इलेक्ट्रॉन कहाँ पे आ रहे हैं, Zn से जो आयंस है वो Zn की फॉर्म में सॉल्यूशन में आ रहे हैं, यानी कि Zn से Zn2 बन रहा है, because यहाँ से अगर हम समझे तो इसका ऑक्सीडेशन जीरो है और इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया, टू हो गया। तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन में इंक्रीज होना जो कहलाता है आपका ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो लेफ्ट हाफ सेल में ऑक्सीडेशन हो रहा है और राइट वाले में देखें यहाँ पे टू प्लस थे, अब कितना हो गया यहाँ पे जीरो हो गया, तो यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है ऑक्सीडेशन नंबर, इसलिए रिडक्शन हो रहा है। तो जो राइट वाला पार्ट है वो रिडक्शन हाफ सेल के नाम से भी जाना जाता है और इसको हम ऑक्सीडेशन हाफ सेल के नाम से भी जानते हैं। और भी अदर नेम होते हैं, एनोड हाफ सेल भी कहते हैं। देखिए यहाँ पे ये वाला पार्ट आपका एनोड बन गया था और ये पार्ट आपका कैथोड बन गया था, तो इसे कैथोड हाफ सेल के नाम से भी जानते हैं हम। फिर एक लास्ट में और है निगेटिव हाफ सेल, because ये निगेटिव चार्ज है इसलिए निगेटिव हाफ सेल, और ये पॉजिटिव चार्ज है तो, तो देखिए किसी भी तरीके से आपको क्वेश्चन कंफ्यूज कर सकता है। लेफ्ट हाफ सेल का मतलब आपका समझ में आना चाहिए जिंक वाला पार्ट, ऑक्सीडेशन भी हाफ सेल, एनोड भी और निगेटिव भी। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि देखिए एल ओ ए एन, इसका मतलब एल ओ ए एन, इसको हम पढ़ते हैं लोन। तो आप इसको एक लोन के रूप में भी याद कर सकते हैं। लोन का मतलब आप समझ जाना यहाँ पे क्या है, लोन का एल इंडिकेट करता है left half cell, O indicate करेगा आपका oxidi-, oxidation half cell, A indicate करेगा आपका एनोड हाफ सेल और एन इंडिकेट करेगा नेगेटिव। तो आपको लोन से ध्यान रहेगा कि लेफ्ट पार्ट में जो भी पार्ट है उसका जस्ट अपोजिट कर देंगे तो वो नाम आपके राइट वाले निकल के आ जाएंगे। तो लोन से आप ध्यान रखना ये आपका लेफ्ट हाफ, लेफ्ट वाले पार्ट के लिए, इसका उल्टा कर देंगे, एल का मतलब लेफ्ट है तो इसका अपोजिट हो गया राइट, ओ का मतलब ऑक्सीडेशन तो उसका मतलब यहाँ पे रिडक्शन, ए का मतलब एनोड तो उसमें कैथोड हो गया, निगेटिव है तो यहाँ पे क्या हो गया पॉजिटिव हो गया। तो आर आर सी पी जो है वो अदर वाले के लिए कोड बन गया, बट आपको जरूरत नहीं है, लोन याद कर लेंगे तो अदर पार्ट आपको अपने आप याद हो जाएगा। तो देखा बच्चों, यहाँ पे हमने क्या करा कि पूरे voltaic daniell cells के बारे में समझा और इससे रिलेटेड अब हम न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। फिलहाल के लिए तो अभी यहाँ पे थ्योरी का जो पार्ट था हमने daniell cell का वो कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि मैंने कहा था कि आपसे कि मैं पहले एक्सप्लेन करूँगा, अब एक्सप्लेन मैंने कर दिया, अब मैं आपको इसके नोट्स के रूप में भी आपको मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो देखिए मैं नोट्स के रूप में भी आपको एक बार समझा देता हूँ, शॉर्ट रिवीजन भी होगा और आपको कॉपी पे लिखने की ज़रूरत भी नहीं है। आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके प्रिंट आउट निकलवा के भी आप काम चला सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके अगर अपने आप से लिख के समझेंगे, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप मेरी लैंग्वेज को यूज़ करिए, आप अपनी लैंग्वेज के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं बिकॉज आप समझ समझ चुके हैं इस चीज़ के लिए। चलिए हम एक बार फिर से इसको नोट्स के रूप में समझ लेते हैं कि यहाँ पे हमने क्या समझा और क्या सीखा। देखिए to make Daniell cell use zinc as a anode. आपने समझ लिया कि जिंक को हम किसके लिए यूज़ करते हैं, एनोड के लिए, और कॉपर का यूज़ हमने करा था कैथोड के लिए। जिंक को हम किस में डिप करते हैं, जिंक सल्फेट सॉल्यूशन में डिप करते हैं, और कॉपर कैथोड को किसमें डिप करते हैं, कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप करते हैं। जब दोनों इलेक्ट्रोड को हम कनेक्ट कर देते हैं मेटल वायर से तो उसमें करंट फ्लो हो जाती है। जैसे कि हमने मेटल वायर से किया तो इसमें करंट फ्लो हो गई, और इसमें जो करंट बनता है, जो वोल्टेज बनता है daniell cell में, उसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 1.1 वोल्ट। तो ये मैं थ्योरी के हिसाब से भी आपको मतलब नोट्स के रूप में भी लिखवाते हुए चल रहा हूँ, तो आपको लिखना इस तरीके से है, समझाने के तरीके तो कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन समझ में आ जाए तो आप अपने आप से भी लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसकी वर्किंग क्या होती है, वर्किंग आप समझ ही चुके हैं। daniell cell में क्या होता है, जब जिंक को डिजोल्व करते हैं जिंक सल्फेट में, जिंक जो डिजोल्व हो जाता है जिंक सल्फेट में, और कॉपर किसमें डिजोल्व होता है, कॉपर सल्फेट में। तो जिंक यहाँ पे क्या प्रोड्यूस होते हैं, जेड एन आयन, और यहाँ पे क्या प्रोड्यूस होते हैं आपके कॉपर आयन होते हैं। और ये जब इनको हम कनेक्ट कर देते हैं किसी मेटल इलेक्ट्रॉन से, तो जिंक, तो ये इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो जिंक से कॉपर की तरफ मूव करते हैं, जैसे कि अब हमने समझ ही लिया था। तो उसके अपोजिट में करंट जो होती है वो उल्टा मूव करेगी, कॉपर टू जिंक मूव करेगी। फिर हमने यहाँ पे देखा था कि यहाँ पे क्या है कि एनोड पे जो होती है प्रोसेस वो ऑक्सीडेशन होता है। सॉलिड जिंक किसमें कन्वर्ट हो जाता है, जिंक आयंस में हो जाता है। जैसे कि हमने यहाँ पे रिएक्शन देखी थी, जिंक जो होता है वो जिंक आयंस में कन्वर्ट हो जाता है, इसे ऑक्सीडेशन भी कह सकते हैं बिकॉज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है। और दूसरा एनोड पे, सॉरी कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है, जिससे कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मतलब कॉपर जो मेटल होती है वो डिपॉजिट होने लगती है। इसका मतलब यहाँ पे रिएक्शन से देखेंगे तो कॉपर आयंस इलेक्ट्रॉन को जो इसमें इलेक्ट्रॉन इधर आ रहे होते हैं वो लेके यहाँ पे न्यूट्रल हो जाते हैं और न्यूट्रल पार्ट वहाँ पे वो इलेक्ट्रोड पे डिपॉजिट होने लगता है। तो ये रिडक्शन हो गया इसका।
और पूरे सेल में जो रिएक्शन होती है वो आपकी क्या होती है, इसमें अगर इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कैंसिल कर दे तो रिमेनिंग पार्ट जेड एन और कॉपर मिलके ये बन जाता है आपका जेड एन सी यू और इधर जेड एन आयंस और बचता है आपका सी यू. तो ये आपकी कहलाती है सेल रिएक्शन। बिल्कुल आप बच्चों इसी तरीके से लिख देंगे तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। मैंने सभी चीज़ आपके लिए कुछ भी नहीं छोड़ा है, समझाने में भी कुछ नहीं छोड़ा है और लिखने में भी कुछ नहीं छोड़ा। एक एक चीज़ मैंने आपके लिए लिखी है, आप स्क्रीन स्क्रीनशॉट लेके आप अपनी कॉपी को तैयार करिए। और बच्चों आप देखेंगे आपके नंबर जो भी कुछ आते हैं बहुत ही ज़्यादा आपके नंबर में इंक्रीज होने वाला है और आप उसके हिसाब से NEET और JEE की अगर तैयारी कर रहे हैं जो भी कुछ, तो आपके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद वीडियो होने वाली है। मैं नहीं कहता बच्चों मेरे वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मैं तभी कहूँगा आपसे जब अगर ये वीडियो आपके मतलब की काम की है तो ज़रूर आप इसको लाइक करेंगे, बिकॉज आने वाले समय में जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन तभी पहुँचेगा जब उसको करेंगे, लेकिन तब करिए जब आपको ये वीडियो रियली बहुत अच्छी लग रही हो। चलिए फिर आगे के नोट्स के लिए फिर हमने पढ़ते हैं salt bridge. salt bridge हमने समझ लिया था। salt bridge क्या करता है, करंट को कंटिन्यू बनाए रखने का काम करता है। लैंग्वेज के रूप में देखिए तो salt bridge क्या होता है, after some time problem create हो जाती है, लेफ्ट हाफ पॉजिटिव चार्ज बन जाता है, किसमें, इस वाले पार्ट में लेफ्ट ये पॉजिटिव चार्ज बन जाता है, जो क्या करता है इलेक्ट्रॉनों को आउटवर्ड फ्लो करता है, प्रिवेंट करता है आउटवर्ड, आउटवर्ड मतलब बाहर जाने के लिए इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, प्रिवेंट माने रोकता है। और राइट हाफ जो हो जाता है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाता है, जो जे वाला पार्ट बन जाता है सॉल्यूशन वो नेगेटिवली होता है, वो इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है। ऐसा ऐसा होने से इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, स्टॉप हो जाते हैं, इलेक्ट्रॉन स्टॉप होने से करंट भी रुक जाती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व किससे करा जाता है, बाय यूजिंग salt bridge, जिसमें कि हम यहाँ पे सॉल्ट के रूप में किसका यूज करते हैं, पोटेशियम क्लोराइड का यूज करते हैं। अब जैसे ही हम यहाँ पे salt bridge आपने पढ़ा था, salt bridge क्या होता है, एक इन्वर्टेड यूट्यूब होती है जिस जिसमें क्या होते हैं दो, जो दोनों सेल से कनेक्ट होती है हाफ सेल से, और इसमें हम केसीएल का यूज़ करते हैं जिससे कि उसके इलेक्ट्रोलाइट होने से वो पॉजिटिव और नेगेटिव आयन देते हैं, जो अलग-अलग हाफ सेल में जाके उनको क्या कर देते हैं, उनके आयंस को क्या कर देते हैं, न्यूट्रल कर देते हैं, और न्यूट्रल करने से वो करंट का फ्लो क्या होता है, फिर से स्टार्ट हो जाता है। <coughs> फंक्शन आपने पढ़ लिए थे salt bridge के, ये आपको मैंने अभी लिखवा भी दिए थे कि ये क्या करता है, चार्ज को मेंटेन करता है पहला, दूसरा क्या करता है, करंट को फ्लो बनाए रखता है, और तीसरा हमने पढ़ लिया था ये मिनिमाइज करता है लिक्विड लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल को। फिर हमने कंडीशन भी पढ़ ली थी कि सॉल्ट की कैसी कंडीशन होती है, ये इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट होनी चाहिए, इसका मतलब किसी से रिएक्ट ना करे, और ये गुड आयनिक, यहाँ पे हाफ की स्पेलिंग गलत हो गई है, सही कर लीजिएगा आप।
गुड आयनिक मोबिलिटी होना चाहिए ताकि यहाँ पे वो उनको एक साथ साइमल्टेनियसली कर सके। तो देखा बच्चों, यहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेनेशन भी करा दिया और अब मैंने नोट्स भी आपको लिख के दे दिए। तो आपके लिए मैंने कुछ भी काम नहीं छोड़ा है, बस आपके लिए एक ही होमवर्क है, मेहनत करिए, याद करिए और तो और आप मेरे साथ बने रहिए, तो मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर दूंगा कि बस आपको समझना है केवल। हो सकता है मेरी कुछ वीडियो लंबी भी हो जाए तो आप उसको ज़रूर स्किप मतलब स्किप मत करिए, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर वो वीडियो लंबी हो जाती है तो आप बोर मत होइए, आप उसको कंटिन्यू देखेंगे तो आपको एक ही वीडियोस में बहुत अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा।